Hello everyone, welcome to nursing at ease. साथियों, आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा Uttarakhand medical service selection board की तरफ से जो एक नई नोटिफिकेशन आई है साथियों, जो जिसमें nursing रिक्रूटमेंट के लिए एक वैकेंसी आई है। आज ही ये जो है वो आज ही के डेट में अपडेट करा गया है साथियों। देखिए, विज्ञप्ति आई है चिकित्सक शिक्षा विभाग उत्तराखंड के अंतर्गत राजकीय मेडिकल कॉलेज एवं स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट हल्द्वानी में अधिकारी की रिक्ति के लिए चौदह सौ पचपन वैकेंसी आई है। उसके लिए इस वीडियो में हम बात करेंगे साथियों। ठीक है साथियों, चौदह सौ पचपन जो वैकेंसी है सीधे चयन बोर्ड के द्वारा इस पे यहाँ पे होगी साथियों। तो एक एक करके जितनी सारी इसके मानक है उन सब के बारे में अपन बात करते हैं साथियों।
साथियों, ये वैकेंसी उत्तराखंड चिकित्सक सेवा बोर्ड के द्वारा आई गई है, जिसमें nursing अधिकारी पुरुष महिला के वैकेंसी आई है, जिसमें 2024 के लिए पुरुष और महिला की वैकेंसी जो आई है, इसमें कहाँ कहाँ है साथियों, राजकीय मेडिकल कॉलेज और स्टेट कैंसर जो हल्द्वानी में है वहाँ के लिए 1455 वैकेंसी आई है साथियों। देखिए 1400 ये डायरेक्ट डायरेक्ट बहाली है साथियों, जिसमें ग पोस्ट के लिए, समूह ग के लिए nursing अधिकारियों की रिक्रूटमेंट है 1455 पोस्ट के लिए, जिसका वेबसाइट लिंक यहाँ पे दिया गया है W W W dot U K M S S B dot O R G dot in, ठीक है, डॉट ओ आर जी। साथियों, विज्ञापन जो देने की तिथि थी आज की थी, आज की ग्यारह मार्च की थी, और ऑनलाइन जो आवेदन आरंभ होगा वो बारह मार्च से, यानी कि कल से आवेदन आरंभ होगा। और आवेदन भरने की जो अंतिम तिथि है साथियों वो है एक अप्रैल 2024 तक के पाँच सात मतलब शाम पाँच बजे तक आप आवेदन भर सकते हो साथियों। साथ ही साथ आपको जो फीस देने की जो तिथि है, हम आगे फीस के बारे में बात करेंगे कि इसका एप्लीकेशन फीस इसका कितना रखा गया है, आवेदन शुल्क। तो एक एक करके बात करते हैं कि पदों का विवरण के बारे में बात करते हैं। पदों का विवरण साथियों एक बार देख लें, 1455 पोस्ट है टोटल nursing महिला अधिकारी और पुरुष अधिकारी के लिए, जिसमें जो डिप्लोमा धारक है, जो जीएनएम कर रखे हैं nursing महिला, उनके लिए सात सौ संतानवे पोस्ट है। और जो डिग्री जो जो डिग्री धारक जो हैं पुरुष वर्ग के जो हैं उनके लिए डिग्री धारक के लिए तीन सौ छियासठ और जो nursing अधिकारी पुरुष है डिप्लोमा धारक उनके लिए दो सौ है। साथ ही साथ जो nursing अधिकारी पुरुष डिग्री धारक है उनके लिए बावन पोस्ट रखी गई है साथियों। तो एक एक करके देख लो साथियों। और वेतनमान साथियों कितना है, वेतनमान है उन चवालीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख छब्बीस हज़ार एक लाख एक लाख छब्बीस हज़ार के करीब इनका वेतनमान रखा गया साथियों। वेतनमान कितना है एक बार देख लें साथियों। वेतनमान है चवालीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक का। ये जो सातवीं पे कमीशन लागू हुई है उसके बाद से साथियों आए। देखिए क है nursing अधिकारी डिप्लोमा धारक पद, पद कोड दो सौ एक के लिए कितनी वैकेंसी है साथियों। यहाँ पे वैकेंसी का नंबर दिया गया है। आ, कर, उस बात से category wise है कि अनुसूचित जाति, जनजाति, उसके बाद यूआर के लिए दिया गया साथियों। वेतनमान देखिए, वेतनमान जो है चवालीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हज़ार तक इसका वेतनमान है। ठीक है साथियों।
हाँ, देख लें इन सब चीज़ों को एक करके। आयु की छूट दी गई है कि आयु की क्या छूट होनी चाहिए। आयु जो होना चाहिए 1 जुलाई 2023 तक, 2023 है, और अभ्यर्थियों की आयु 1 जुलाई 2030 को न्यूनतम 21 वर्ष और अधिकतम 42 वर्ष, मतलब 42 साल इसका अपर एज लिमिट और 21 साल इसका लोअर एज लिमिट रखा गया साथियों, ठीक है। अब अगला बात करते हैं अवांछनीय वांछनीय अर्हता की डोमिसाइल कहाँ का होनी चाहिए। उत्तराखंड राज्य का अस्थायी निवासी होना चाहिए, ये मैंडेटरी है साथियों, एक बार इसको पढ़ लेंगे। और उसके बाद अनापत्ति प्रमाण पत्र, उसके बाद आरक्षण, आरक्षण लंबवत आरक्षण और क्षैतिज आरक्षण के बारे में आपने पढ़ा होगा, उनके लिए ये दी गई है। साथ ही साथ आगे देखो साथियों, आगे क्या बताई गई है साथियों आपको, आगे आपको बताई गई है कि इसमें पूर्व सैनिक वगैरह को भी मिलेगा बहुत सारा कंपनसेशन, ठीक है साथियों। फिर अपन बात करते हैं डिसेबिलिटी वाले के लिए क्या है, योग्यता क्या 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 रखी गई है। इसमें ऑनलाइन भरने की जो बताया गया है, अभ्यर्थियों को इन इस लिंक पे जाना है, इस वेबसाइट पे जाना है और अप्लाई के लिंक पर क्लिक करना है। अभी अभी देख लो साथियों, मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ से जाके आपको अप्लाई का लिंक पे क्लिक करना है। तो साथियों यहाँ से देखो, यहाँ से देखो, यहाँ आपको अप्लाई now लिखा हुआ है, यहाँ से जाके आपको इस वाले लिंक पे जाके आपको डायरेक्ट वहाँ पे आपको मतलब क्लिक करना है साथियों, ठीक है। वहाँ पे जाने के बाद अप्लाई लिंक पर क्लिक करना है और ऑनलाइन nursing officer हेतु आवेदन पर क्लिक करें और आवेदन बोर्ड पर 12 मार्च से कल से खुलेगा, यानी कि आपका, ठीक है साथियों। ये आपको दी गई है ऑफलाइन, मतलब हार्ड कॉपी इसका आप, आप आपको ऑफलाइन नहीं भेजना है, ऑनलाइन ही करके छोड़ देना है, ठीक है। अधूरे को मत करें, मतलब पूरा फुल पे क्लिक करें, ठीक है, अग्री पे क्लिक करें, ये सारी दी गई है। एप्लीकेशन फर्स्ट है रजिस्ट्रेशन, उसके बाद एप्लीकेशन सबमिशन, उसके बाद फी सबमिशन, 3 स्टेप में इसका आपका टोटल आप इसका भरा जाएगा, ठीक है साथियों। सेव करते रहे, आगे चलते रहे। बता रखा है कौन कौन सी सर्टिफिकेट लगेगी, तो हाई स्कूल की certificate, intermediate certificate, domicile of Uttarakhand और, और कोई if any category certificate लगेगी, कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर होगा तो, ठीक है, ये सारी सर्टिफिकेट आपको लगेंगी। अब आते हैं हम शुल्क की बात करते हैं। शुल्क में देखिए साथियों, जो जनरल कैटेगरी है उनको 300 रुपये लगेंगे, जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आती है उनको एक सौ डेढ़ सौ रुपये लगेंगे, और उत्तराखंड के एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के जो लोग होंगे उनको लगेंगे 300 रुपये। उत्तराखंड के अनुसूचित जाति एस सी के लोगों को लगेंगे ढाई ढाई डेढ़ डेढ़ सौ रुपये लगेंगे साथियों। ये हो गया आपका शुल्क। और जो आपको एक बार और बताते चलो कि अंतिम जो तिथि है अप्लाई करने की साथियों, उससे पहले आपको एक दिन का समय दिया जाएगा अपने पेमेंट करने के लिए साथियों। तो ये रहा आपको उत्तराखंड का जो वैकेंसी आई है, चौदह चौदह सौ पचपन, चौदह सौ नब्बे पचपन के करीब में वैकेंसी है साथियों, 1455, उसके बारे में पूरी जानकारी। तो साथियों वीडियो कैसा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों आपका वीडियो देखने के लिए।